संकल्प बोल के हम तो।
नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आपका स्वागत है online university चैनल में और मैं सौरभ आपको पर्यावरण विषय बता रहा था, पढ़ा रहा था और उसमें बहुत कुछ हमने बता दिया है और आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद कि आप लोग वीडियो देख के कमेंट करते हो सर बहुत अच्छा लग रहा है, आप बहुत अच्छे से समझा रहे हो। अब जब इतना आप लोग करते हो तो मन बहुत खुश हो जाता है, फिर ये समझ आता है कि जितनी मेहनत हो रही है इसमें कितनी मेहनत और जोड़ दी जाए कि आप लोग कुछ ज़्यादा ही खुश हो जाओ। तो आज हम बात करेंगे जैव विविधता। यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन सा अभ्यारण्य कहाँ पाया गया है, किस अभ्यारण्य में कौन से जीव पाए जाते हैं, या लाल सूची क्या होती है, रेड बुक क्या होती है, इन चीज़ों के बारे में आज हम डिटेल्स में पढ़ेंगे। और यहाँ से अक्सर क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन सा अभ्यारण्य कहाँ है, राष्ट्रीय उद्यान कौन कहाँ है, कौन सा तैरता वाला राष्ट्रीय उद्यान है कहाँ पे है, इन चीज़ों के बारे में डिटेल में अध्ययन करेंगे। तो आज शुरू करते हैं जैव विविधता। देखिए पीडीएफ से है कि थोड़ा जल्दी जल्दी कवर हो जाएगा, समझाने में ज़्यादा समय लग जाता था, तो पीडीएफ से समझाऊंगा उतना ही, बस चीज़ों को थोड़ा लिखना कम रहेगा, क्योंकि ये अगर लिख लिख के बताऊंगा तो बहुत ज़्यादा समय लग जाएगा, इसलिए पीडीएफ का सहारा लिया गया है। अगर इसमें कुछ परेशानी आए, अगर जैव विविधता समझने में कोई परेशानी आए तो नीचे लिख दीजिएगा कि परेशानी हो रही है, तो अगर हो सके संभव होगा तो फिर दोबारा भी पढ़ाया जा सकता है, लेकिन ऐसे परेशानी नहीं होनी चाहिए, सब कुछ सही है, हमने चेक कर लिया है। ठीक, शुरू करते हैं जैव विविधता। हम बात करेंगे सबसे पहले जैव विविधता, बायोडाइवर्सिटी होती क्या है, इसकी आवश्यकता क्यों पड़ी, इन चीज़ों के बारे में हम अध्ययन करेंगे। जैव विविधता से मतलब ही समझ आता है कि जीव जंतुओं का ऐसा समूह जो अलग-अलग अपनी एक विशेषता रखते हों, कि अलग-अलग जगह पे रहते हों, उनकी खुद की एक विशेषता हो, अपनी अलग पहचान हो, कि अगर जहाँ पे बाघ पाया जाता है वहाँ पे शेर नहीं जा सकता, उनकी अलग विशेषता है कि एक बाघ के क्षेत्र में दूसरा बाघ नहीं जा सकता, अगर वो जा रहा है तो वापस है, तो उनकी खुद की विशेषता होती है। जैसे कुछ जीव जंतु होते हैं जो कुछ स्पेशल जगह पाए जाते हैं, बाद में वो और कहीं नहीं पाए जाते, तो उनकी कुछ अपनी विशिष्ट क्षमता होती, योग्यता होती है, जिसके अनुसार क्या समझा जाता है कि ये आ, हमारे पर्यावरण में विविध प्रकार के जीव हैं जो हमारे पर्यावरण को स्वच्छ बनाए रखते हैं या आ, उसके समायोजन में सहायता देते हैं, उससे हमारा फायदा होता है, ये होता है। देख लेते हैं परिभाषा है, किसी प्राकृतिक प्रदेश में, किसी प्राकृतिक प्रदेश में पाई जाने वाली जंगली तथा पालतू जीव जंतुओं एवं पादपों की प्रजातियों की बाहुलता को जैव विविधता कहते हैं।
हमने कहा कि कोई जंगल हो जिसमें बहुत सारे जीव जंतु पाए जाते हों, पेड़ पौधे पाए जाते हों, अगर ये सब एक ही जगह पाए जाएंगे, मतलब एक धरातल होगा जहाँ पे ये सब मिलके एक समुदाय का निर्माण करेंगे, जो वो समुदाय बनाएंगे वो कहलाएगा हमारा बायोडायवर्सिटी, जैव विविधता। बात समझ में आई होगी कि किसी भी प्राकृतिक प्रदेश में, प्राकृतिक प्रदेश का मतलब वो स्थलीय भाग जहाँ पर कोई जंगली जंतु हो या पालतू जंतु हो और कोई पादप हो, हमने कहा जीव जंतु और वनस्पति में बाहुलता हो। बाहुलता का मतलब वो बड़े स्तर पे पाए जाएं, बाहुलता का मतलब वो बड़े स्तर पे, मतलब उनकी संख्या एक दो ना हो, मतलब वो जहाँ पाए जाए वो झुंड में उनकी संख्या ज़्यादा हो, बाहुलता हो, और उसके अनुसार जो समुदाय बनेगा उसे ही हम कहते हैं बायोडाइवर्सिटी या जैव विविधता। ये बात समझ में आई होगी। अगला है कि जैव विविधता जो शब्द था सर्वप्रथम प्रयोग कब किया गया और किसने किया था? तो जैव विविधता जो शब्द था सर्वप्रथम जो प्रयोग किया गया था वो 1985 में किया गया। कब? जैव विविधता शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम 1985 में किसने किया था? डब्ल्यू जी रोजेन। किसने किया था? डब्ल्यू जी रोजेन ने। जैव विविधता शब्द का प्रयोग 1985 में डब्ल्यू जी रोजेन द्वारा किया गया था। ये क्वेश्चन एक नंबर में आपसे पूछा जा सकता है। आगे बात करते हैं कि इसके आगे की कहानी क्या होती है। अगर कहीं कोई चीज़ ना समझ में आए तो कमेंट करके ज़रूर लिख दीजिएगा, सर यहाँ ये चीज़ नहीं समझ में आई, अगली क्लास में मैं उसे बता दूंगा। और कोशिश करता हूँ, कमेंट आते हैं आप लोगों की, कोशिश करता हूँ सबका जवाब दे दूँ। हो सकते हैं एक दो लोग ऐसे भी होंगे जिनका जवाब ना दे पाता हूँ, लेकिन कोशिश करता हूँ सबका, लेकिन कमेंट सबका पढ़ता हूँ, जिनका लगता है कि हाँ जवाब देना चाहिए जवाब दे देता हूँ। आगे बात करेंगे कि सर्वाधिक जैव विविधता का भंडार कहाँ पाया जाता है? उष्णकटिबंधीय वर्षा वन में या भूमध्य रेखीय प्रदेश में। जब हम आपको कटिबंध पढ़ा रहे थे, जब हमने आपको कटिबंध पढ़ाया था, तब हम बताए थे कि सबसे ज़्यादा जैव विविधता कहाँ पाई जाती है। हमने उसी समय आपसे बताया था कि सबसे ज़्यादा जैव विविधता जो पाई जाती है वो भूमध्य रेखीय प्रदेश में पाई जाती है या उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में पाई जाती है। ये क्वेश्चन पूछा गया है कि पृथ्वी पे सबसे ज़्यादा जैव विविधता कहाँ पाई जाती है, तो आपका जवाब होगा सबसे ज़्यादा जो जैव विविधता पाई जाती है वो उष्णकटिबंधीय वर्षा वन में या भूमध्य रेखीय प्रदेश में पाई जाती है।
कैसे पाई जाती है? जैसे हमने आपको बताया था कि ये हमारी अगर पृथ्वी है तो ये जो बीच वाला हिस्सा है, जो ये बीच वाला हिस्सा है, इसी को हम कहते हैं भूमध्य रेखीय प्रदेश। भूमध्य रेखीय प्रदेश, या इसी को कहते हैं उष्णकटिबंधीय, या जो यही वाला हिस्सा है इसी का जो दूसरा नाम है इसे कहते हैं उष्णकटिबंधीय प्रदेश। तो आपसे अगर ये पूछा जाए सबसे ज़्यादा जैव विविधता कहाँ पाई जाती है, तो आप बताओगे, अगर वो भूमध्य सागर से ऑप्शन बनाएगा कि भूमध्य रेखीय प्रदेश को कहते हैं या उष्णकटिबंधीय प्रदेश को कहते हैं, ये होगा आपका। अगला है कि भारत सरकार ने जैव विविधता अधिनियम कब पारित किया? 2002 में। मतलब इतना कुछ होने के बाद जब भारत सरकार ने पहली बार जीवों को बचाने की कोशिश करी, वनस्पतियों को बचाने की कोशिश करी, उसके लिए जो नियम बनाया वो कब नियम बनाया गया? 2002 में। तो भारत सरकार ने जैव विविधता अधिनियम, जैव विविधता अधिनियम 2002 में पारित किया। अगर कहीं भी कोई भी दिक्कत आए तो आप जरूर बताइएगा। भारत सरकार ने जैव विविधता अधिनियम 2002 में पारित किया। अगला है, अब हम जानेंगे कि जैव विविधता का स्तर क्या होता है। मतलब जैव विविधता जो होती है वो कितने आधार पे उसे हम पढ़ सकते हैं, जैव विविधता को कितने अलग-अलग भागों में हम पढ़ सकते हैं। पहला है आनुवंशिक जैव विविधता। आनुवंशिक जैव विविधता का मतलब होता है कि माता-पिता, दादा-दादी और नाना-नानी से लिया गया गुण, एक वंश का गुण जब दूसरे वंश में जाता है तो वही आनुवंशिकता कहलाता है। आप बाल विकास या मनोविज्ञान में आपने पढ़ा होगा कि आनुवंशिकता क्या होती है। एक चैप्टर होगा आनुवंशिकता और वातावरण करके, उसमें आपने पढ़ा होगा कि आनुवंशिकता वो गुण होता है जो माता-पिता के बाद दादा दादी, उसके बाद नाना नानी से लिया गया गुण होता है, जो अगले पौत-, पौत्रिक पीढ़ी में ट्रांसफर होता रहता है। वो किस माध्यम से होता है? जो वो जीन्स के माध्यम से होता है। तो एक क्वेश्चन पूछा जाता है आपसे कि आनुवंशिकता का स्थानांतरण किसके द्वारा होता है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो आप बताओगे कि आनुवंशिकता का जो स्थानांतरण होता है, जो स्थानांतरण होता है वो जीन्स के द्वारा होता है। आनुवंशिकता का स्थानांतरण जीन्स के द्वारा होता है। ठीक, अगला है, ये पहला था, ये दूसरा है जातीय विविधता। अब ये जातीय विविधता का मतलब एक जाति, जैसे मनुष्य एक जाति है, मतलब जितना मनुष्य वर्ग है वो एक जाति कहा जाएगा। पशु वर्ग, एक पशु जो होगा उसका एक वर्ग होगा।
पक्षी वर्ग, जितने पक्षी होंगे उनका एक वर्ग होगा। पेड़ पौधे, जितने पेड़ पौधे होंगे, वनस्पति, मतलब ये एक जाति के नाम से जाने जाते हैं। मनुष्य की एक जाति है। पशु पशु जो हमारे पशु पक्षी हैं उनकी एक अलग अलग जाति है। तो जाति के आधार पे विविधता पाई जाती है। जो अगला है पारिस्थितिकी विविधता। हमने बताया था जो पारिस्थितिकी विविधता होती क्या है। जब हम पारिस्थितिकी पढ़ाए थे दूसरे लेक्चर में, और उसी समय हमने पारिस्थितिकी तंत्र भी पढ़ाया था, उसमें हमने बताया था कि आखिर को क्या क्या मिलके किस समुदाय का निर्माण करते थे और उन्हें क्या कहा जाता था। तो जैव विविधता का जो स्तर है वो तीन स्तर है। कौन कौन सा? आनुवंशिकता का स्तर। कौन कौन सा स्तर है देख लीजिए। जैव विविधता का जो स्तर है कौन कौन सा? पहला है आनुवंशिकता, दूसरा जाति विविधता, तीसरा पारिस्थितिकीय विविधता। हो सकता है कुछ अक्षर मतलब एकदम साफ नहीं दिखाई दे रहे हों। अगर प्रॉब्लम हुई इस वीडियो में, अगर प्रॉब्लम हुई तो आप ज़रूर बता दीजिएगा, तो फिर दोबारा हम करवा देंगे। लेकिन अगर हुई तो, अगर वाजिब लगी तो देखिएगा। आनुवंशिकता का जो विविधता आती है वो जीन्स के द्वारा आती है, और जो जाति विविधता होती है किसी भी जीव जंतु या वनस्पति की जाति के अनुसार विविधता होती है। और पारिस्थितिकी में जितने भी जीव जंतु वनस्पतियां होते हैं एक दूसरे से किस प्रकार से संबंधित होते हैं उसके अनुसार विविधता होती है। आगे देखते हैं अब इसके बाद यहाँ से जो क्वेश्चन बना था वो हमने बता दिया कि भारत सरकार ने 2002 में पारित किया था। भारत सरकार ने भारत सरकार ने जैव विविधता अधिनियम, जैव विविधता अधिनियम कब पारित किया? 2002 में। ये छोटे-छोटे फैक्ट हैं जिनको आप जरूर याद रखिएगा क्योंकि इनसे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब हम बात करेंगे जैव विविधता का मापन क्या होता है। मतलब अगर हमें जैव विविधता को मापना है कि कहाँ पे कितनी जैव विविधता पाई जाती है, मतलब हम ये जानने की कोशिश करेंगे किस अक्षांश पे, किस कटिबंध में, किस स्थान पे हमें सबसे ज़्यादा जैव विविधता मिलती है, उसका मापने का अलग-अलग तरीका है। मतलब इस कहीं पे कुछ आधार पे, कहीं पे कुछ आधार पे हम मापते हैं। तो पहला जो है जैव विविधता का मापन, मतलब हम जैव विविधता को मापेंगे कि कहाँ पे कैसी जैव विविधता पाई जाती है। पहला है अल्फा विविधता, दूसरा है बीटा विविधता और तीसरा है गामा विविधता। ये वाला है अल्फा, अभी हम बताएंगे अल्फा विविधता कैसे मापी जाती है। और ये वाला है बीटा, और ये वाला है गामा विविधता। ठीक, तो तीन विविधता, तीन तरीके से कभी-कभी ऐसा पूछा जाता है कि जैव विविधता को किसके द्वारा मापा जाता है। जो हम क्वेश्चन कराएंगे तो ऐसे क्वेश्चन आपको मिलेंगे। जैव विविधता को किसके द्वारा मापा जाता है, तो आप सीधे सीधे बताओगे, अगर इनमें से ऑप्शन, ऑप्शन दिखाई दे गया तो आप सीधे कह दोगे कि अल्फा, बीटा और गामा, इन तीनों का नाम अगर ऑप्शन में है तो इन तीनों के द्वारा जैव विविधता को मापा जाता है। जैव विविधता से कुछ संबंधित रिलेटेड और फैक्ट है वो क्या है, जैव विविधता का जो मापन था, जो विभाजन था, वो 1972 में, कब? 1972 में R H Whittaker, R H Whittaker, R H Whittaker ने किया था। क्या किया था? जैव विविधता का मापन, जो उन्होंने अलग-अलग बताया कि अल्फा, बीटा और गामा से हम जैव विविधता को माप सकते हैं। तो वो वैज्ञानिक जो थे उनका नाम था आर एच विटकर। तो नाम याद रखिएगा, आर एच विटकर है, और इन्होंने तीन प्रकार की जैव विविधता मापने की पद्धति को बताया है। अब हम आगे बात करेंगे कि अल्फा विविधता क्या होता है, बीटा क्या होता है और गामा क्या होता है। देखिएगा, मतलब इनसे जो क्वेश्चन बनते हैं वो ऐसा लगेगा आपने कभी पढ़ा नहीं है, लेकिन अगर आप समझ के पढ़ेंगे, चीज़ों को समझ के पढ़ेंगे, कहीं दिक्कत आएगी तो पूछ लेंगे, तो फिर गलत नहीं होगा। जितना ज़्यादा आप समझ विकसित करेंगे, जितनी चीज़ों को समझने की कोशिश करेंगे, उतना ही बेहतर होगा। तो अब हम बात करेंगे अल्फा विविधता और बीटा विविधता और गामा विविधता में क्या-क्या अंतर पाया जाता है और ये कहाँ पे पाई जाती हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे अल्फा विविधता क्या होता है। हम सबसे पहले जो बात करेंगे, बात करेंगे अल्फा विविधता। किसकी बात करेंगे? अल्फा विविधता। कि अल्फा विविधता होता क्या है। अल्फा विविधता सुनिएगा, किसी एक निश्चित क्षेत्र के समुदाय, किसी एक निश्चित क्षेत्र के समुदाय परितंत्र में उपस्थित प्रजातियों की कुल संख्या को अल्फा विविधता की संज्ञा से अभिनीत किया जाता है। मतलब एक ऐसी, ऐसा कोई क्षेत्र हो जहाँ पे जहाँ मतलब कोई एक निश्चित क्षेत्र हो, मतलब एक निश्चित क्षेत्र का मतलब कोई प्रदेश हो, कोई स्पेशल स्थान हो, उसका क्षेत्र क्या हो, निश्चित हो, और उसमें जो उपस्थित होंगे, जो जीव जंतु होंगे, उनकी जो संख्या होगी वो अल्फा विविधता में निहित की जाएगी। ठीक, और, और इसमें इसमें एक समुदाय की कुल प्रजातियों की संख्या तथा आनुवंशिकी के आधार पर प्रजातियों में पाई जाने वाली समरूपता का भी आकलन किया जाता है। क्या किया जाता है कि अल्फा विविधता किसी एक निश्चित क्षेत्र में पाई जाने वाली, किसी एक निश्चित क्षेत्र में पाई जाने वाले जीव जंतुओं जीव जंतुओं और वनस्पतियों की जो संख्या होती है, उस संख्या की जो गणना की जाती है वो अल्फा विविधता में की जाती है। ये बात क्लियर हुई होगी। अब जो हम बात करेंगे, जो हम अगली बात करेंगे वो बात करेंगे बीटा विविधता की। बीटा विविधता क्या होती है? अगला है बीटा विविधता। एक ऐसा भौगोलिक क्षेत्र जहां पे कुछ नई प्रजातियां आती हैं और कुछ पुरानी प्रजातियां विलुप्त हो जाती हैं, इस विविधता का अध्ययन बीटा विविधता में किया जाता है। समझने की कोशिश करिएगा बीटा विविधता क्या होता है। बीटा विविधता का जिसमें अध्ययन किया जाता है, जिससे मापा जाता है, मतलब कोई एक नई प्रजाति आती है, उसके उपलक्ष्य में जो पिछली एक पुरानी प्रजाति होती है वो विलुप्त हो जाती है, मतलब वो गायब हो जाती है। ऐसा क्यों होगा कि जो पुरानी प्रजाति थी वो गायब क्यों हुई? हो सकता है कि जो पुरानी प्रजाति थी उसे खाने के लिए आवास, मतलब अब भोजन ना मिला हो, रहने के लिए आवास ना मिला हो, इस कारण से वो गायब हो गई हो। लेकिन जो नई प्रजाति आएगी उसमें ये होगा कि जो नई प्रजाति आएगी, इसका मतलब ये हुआ कि उसके लिए खाना भी उपलब्ध है, उसके लिए आवास भी उपलब्ध है, मतलब उसके लिए अनुकूल वातावरण है। और जो प्रजाति जीव जंतु या वनस्पति विलुप्त होगी, इसका मतलब ये है कि उसके उसके लिए जो वातावरण था वो प्रतिकूल हो गया था, इसलिए वो विलुप्त हो गई। और जो नई प्रजाति आएगी उसके अनुसार वो वातावरण और परिस्थिति हो जाएगी। तो बीटा में हम अध्ययन करते हैं एक ऐसा भौगोलिक क्षेत्र जहाँ पे कुछ जहाँ पे कुछ बन, नई वनस्पतियाँ आती हैं और नई वनस्पतियाँ जब आती हैं तो उसके पीछे से पुरानी वनस्पतियाँ विलुप्त हो जाती हैं, उनका जो अध्ययन करते हैं वो हम बीटा विविधता में करते हैं।
आगे हम पढ़ेंगे गामा विविधता क्या होता है। गामा विविधता होता क्या है। हमने अल्फा पढ़ा, बीटा पढ़ा, अब हम पढ़ेंगे गामा विविधता। एक ऐसा भौगोलिक क्षेत्र जहां पर पाए जाने वाले जीव जंतु, पेड़ पौधे आपस में एक दूसरे से अंतर संबंध रखते हैं, उसका अध्ययन किया जाता है तो वो गामा में किया जाता है। गामा में बताया गया है आपसे कि एक ऐसा समुदाय, एक ऐसा स्थान या एक ऐसा प्रादेशिक स्थान जहां पर जीव जंतु, वनस्पति एक दूसरे से आपस में मिले जुले हों, मतलब जीव जंतु पेड़ पौधों पे डिपेंड हो और पेड़ पौधे जीव जंतुओं पे डिपेंड हो, इसका जो हम अध्ययन करते हैं वो करते हैं गामा में। इसका जो हम अध्ययन करते हैं वो करते हैं गामा विविधता में। अच्छा, कुछ फैक्ट हैं। क्या शीर्ष पांच जैव विविधता वाले प्रदेश, मतलब ये ऐसे देश हैं जहाँ पे सबसे ज़्यादा जैव विविधता पाई जाती है और जैव विविधता वहीं पाई जाएगी जो उष्णकटिबंध में पाए जाएंगे, जो उष्णकटिबंध वाले क्षेत्र में पाए जाएंगे उन्हीं देशों या प्रदेशों में जैव विविधता सबसे ज़्यादा पाई जाएगी। देखिएगा, जैव विविधता का मतलब वो भूमध्य रेखा पर स्थित होंगे। कहाँ पे स्थित होंगे? भूमध्य रेखा पर। हमने बताया था कि भूमध्य रेखा से लगभग पंद्रह दक्षिण पंद्रह उत्तर जितना पूरा होता है वो उष्णकटिबंध वाला क्षेत्र होता है। अगर माने तो वो कर्क रेखा मकर रेखा तक के बीच में पूरा जो पोर्शन होता है, मतलब जीरो अंश से साढ़े तेईस अंश दक्षिण और जीरो अंश से साढ़े तेईस अंश उत्तर के बीच, मतलब कर्क रेखा और मकर रेखा, मतलब ये जीरो वाली है और ये ऊपर कर्क रेखा है और नीचे मकर रेखा है। अब कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच जो पाया जाता है यही होता है उष्णकटिबंध या भूमध्य रेखीय प्रदेश। अब इनमें ही सबसे ज़्यादा विविधता पाई जाएगी। तो पहला देश है सबसे ज़्यादा जहाँ विविधता पाई जाती है ब्राज़ील। दूसरा देश है कोलंबिया। मैप में आप देखेंगे तो आपको बहुत जल्दी याद हो जाएगा, कोलंबिया। तीसरा है इंडोनेशिया, चौथा है चीन, पांचवा है मैक्सिको और जो आठवां है वो है भारत। बस आपको ये ऊपर वाले याद रखने हैं। यहाँ से क्वेश्चन बना है कभी एक बार कि सबसे ज़्यादा जैव विविधता वाला देश कौन सा है। अगर इनमें से ऑप्शन दिख जाए तो मार दीजिएगा कि ब्राज़ील, कोलंबिया, इंडोनेशिया, चीन, मैक्सिको और भारत। अच्छा, इन भार इन देशों की अगर स्थिति देखा जाए, इन देशों की स्थिति देखा जाए तो ये कहाँ पे हैं?
इन देशों की अगर स्थिति देखा जाए, ये जो देश हैं इनकी अगर स्थिति को देखा जाए तो हमें ये मिलेगा कि ये कहाँ पे, मतलब ये भूमध्य रेखा पे जितने भी देश हैं, ब्राज़ील, कोलंबिया, इंडोनेशिया, चीन, मैक्सिको, भारत, ये सब भूमध्य रेखा पर लगे हुए देश हैं। भूमध्य रेखा पे एकदम नहीं होंगे, थोड़े से उत्तर में होंगे या थोड़े से दक्षिण में होंगे, मतलब लेकिन ये ना तो कर्क रेखा के बाहर होंगे ना तो मकर रेखा के बाहर होंगे, उसके बीच में ही पाए जाएंगे। इसलिए यहाँ पे सबसे अधिक जैव विविधता पाई जाती है। तो आपको समझ आया होगा कि बीटा अल्फा क्या होता है, बीटा क्या होता है और गामा क्या होता है, इसमें किस प्रकार से जीवों का अध्ययन किया जाता है। अगर एक बार में ना समझ आया तो दोबारा समझ लीजिएगा। ठीक है, इतनी बात समझ आई। अब हम आगे चलते हैं, आगे देखते हैं क्या क्या होता है। आगे देखेंगे क्या क्या होता है और कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब हम जो बात।